Hello students, we are going to continue exercise 2.5। Last two questions हमारे पेंडिंग थे, तो फिफ्टींथ क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं। Give possible expressions for the length and breadth of each of the following rectangles in which their areas are given. First part देखिए, एरिया हमें गिवन है और possible expression for length and breadth निकालना है। अब एरिया किसके इक्वल होता है? लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ रेक्टेंगल के लिए। हमें पता है, ये देखिए क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को अगर फैक्टराइज करूंगा तो दो ब्रैकेट्स बनेंगे ना, एक ब्रैकेट मेरी लेंथ हो जाएगी, एक ब्रेड्थ हो जाएगी, क्योंकि उनकी मल्टीप्लिकेशन ही होती है, राइट। तो हमें कुल मिला के यहाँ पर, यहाँ पर हमें फैक्टराइज करना है मिडल टर्म को स्प्लिट करके। और मिडल टर्म स्प्लिट करने के लिए आपको एक मेथड करवाया था, P means product, S means sum. Multiply करके कितना आना चाहिए, ये देखिए 12 और 25 को मल्टीप्लाई करो, 12 और 25, 25 को 12 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 300 आएगा। और सम के आगे लिखना होता है मिडल टर्म का कोफिशिएंट, यानी कि माइनस थर्टी फाइव। यानी कि हमें अब ऐसे दो इंटीजर्स सर्च करने हैं जिनको मल्टीप्लाई करें तो 300 आए और अगर उनको ऐड करें तो माइनस थर्टी फाइव आए। तो देखते हैं ये क्या हो सकता है। देखिए माइनस ट्वेंटी और माइनस फिफ्टीन, देखो माइनस ट्वेंटी में माइनस फिफ्टीन ऐड करते हैं तो माइनस थर्टी फाइव बनता है ना। और इसी तरह से अगर माइनस ट्वेंटी को माइनस फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करें तो थ्री हंड्रेड भी बनता है, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाता है। तो बस इसी तरह से यहाँ पर स्प्लिटिंग कर देते हैं। यहाँ बनेगा minus twenty A minus fifteen A plus twelve. अब हमें कॉमन निकालना है, देखते हैं क्या कॉमन आएगा। ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी, इनमें से क्या कॉमन होता है? फाइव कॉमन आ जाएगा। ए स्क्वायर और ए में से ए कॉमन, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव और एक ए आ जाएगा और इधर फोर। और मैंने आपको बताया था कि दोनों ब्रैकेट्स जो है ना हमेशा सेम बनती हैं, तो चाहे आप पहले ब्रैकेट लिख लो, फिर बाहर देखो माइनस थ्री आएगा, माइनस थ्री को फाइव से करते हैं तो माइनस फिफ्टीन, माइनस थ्री को माइनस फोर से करते हैं तो ट्वेल्व। Equation balanced. अब देखिए फाइव ए के साथ माइनस थ्री और फाइव ए के साथ माइनस फोर, कुल मिलाकर एक लेंथ और एक ब्रेड्थ। और पॉसिबल एक्सप्रेशंस हम लिख सकते हैं कि जी लेंथ हमारी क्या हो सकती है, फाइव ए माइनस थ्री हो सकती है, और ब्रेड्थ क्या हो सकती है, फाइव ए माइनस फोर हो सकती है, राइट। तो ये फर्स्ट पार्ट था जिसमें हमने middle term को स्प्लिट करना था। इसी तरह से जो इसका सेकंड पार्ट है इस क्वेश्चन का, सेकंड पार्ट में भी middle term को स्प्लिट करके ही करना है। देखते हैं कैसे। यहां पर हमारे पास thirty five y square plus thirteen y minus twelve है। अब यहां पर देखिए सेम चीज़ प्रोडक्ट और सम लिखिए। P के आगे आपको बताया था माइनस ट्वेल्व, लास्ट वाला कांस्टेंट और आगे वाला थर्टी फाइव, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है और S के आगे थर्टीन आना चाहिए। अभी इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, पहली बात तो एक प्लस का एक माइनस का है तो नेगेटिव आएगा, राइट। और थर्टी फाइव को ट्वेल्व से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास थर्टी फाइव टू ज़ार सेवेंटी, जीरो सेवन कैरी, थर्टी फाइव वन ज़ार थर्टी फाइव, थर्टी फाइव में सेवन ऐड करेंगे तो फोर्टी टू। यानी कि हमें अब ऐसे दो इंटीजर्स चाहिए जिनको मल्टीप्लाई करें तो माइनस फोर ट्वेंटी आए, ऐड करें तो थर्टीन आए, राइट। तो चलिए देखते हैं क्या आंसर आएगा। देखिए एक अगर मैं नंबर ले लूं ट्वेंटी एट और दूसरा ले लूं माइनस फिफ्टीन। देखिए ट्वेंटी एट में से फिफ्टीन माइनस करेंगे थर्टीन बनेगा, राइट। यानी कि ट्वेंटी एट में माइनस फिफ्टीन को ऐड कर रहे हैं और ट्वेंटी एट को अगर माइनस फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करूंगा तो माइनस फोर ट्वेंटी बनेगा। तो हो गया, यहाँ पर हमें स्प्लिटिंग का आइडिया मिल गया। Thirty five y square plus twenty eight y minus fifteen y minus twelve. अब देखिए थर्टी फाइव और ट्वेंटी एट में से क्या कॉमन है, देखो सेवन के टेबल पे दोनों आते हैं, साथ में वाई, सेवन फाइव ज़ार थर्टी फाइव, एक वाई, सेवन फोर ज़ार ट्वेंटी एट। आगे वाली ब्रैकेट सेम ही बनेगी, बाहर लगाइए माइनस थ्री। देखिए बैलेंस हो रहा है बिल्कुल, माइनस थ्री को फाइव से करते हैं माइनस फिफ्टीन, माइनस थ्री को फोर से करते हैं तो माइनस ट्वेल्व, और आंसर क्या बनेगा, seven y minus three into five y plus four. तो एक हमारे पास लेंथ और दूसरी हमारे पास ब्रेड्थ हो सकती है। ये सेकंड पार्ट था जी, राइट। तो दोनों पार्ट्स हमने कर लिए हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन्थ पर।
चलिए सिक्सटीन्थ क्वेश्चन देखिए। What are the possible expressions for the dimensions of the cuboids whose volumes are given below? Cuboid की बात हो रही है। क्यूबॉइड का वॉल्यूम क्या होता है? Length multiply breadth multiply height, यानी कि तीन ब्रैकेट्स बनती हैं तो एक लेंथ, एक ब्रेड्थ और एक हाइट बनेगी। देखते हैं यहाँ पर कैसे हो सकता है। सबसे पहले इनमें से कॉमन क्या आएगा जी? थ्री एक्स कॉमन, यहाँ बचा एक एक्स और थ्री के टेबल में फोर ज़ार ट्वेल्व। अब मैं इसको लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट कैसे बोलूँ, तो देखिए पॉसिबल एक्सप्रेशंस फॉर डायमेंशंस लिखने हैं ना, तो पॉसिबल एक्सप्रेशन यहाँ पे क्या हो सकती है? देखिए यहाँ से लेंथ पहले नंबर पे थ्री यूनिट्स हो सकती है, ब्रेड्थ यहाँ से दूसरे नंबर पे एक्स है ये हो सकती है, और हाइट क्या हो सकती है एक्स माइनस फोर। तीन चीज़ों की प्रोडक्ट है, तीनों में से एक लेंथ, एक ब्रेड्थ और एक हाइट हो सकती है, राइट। तो इजी था यहाँ पे इसको एक्सप्रेस करना। सेकंड पार्ट देखते हैं। सेकंड पार्ट है volume is given by twelve k y square plus eight k y minus twenty k. सबसे पहले तो यहाँ से फोर के कॉमन आ रहा है सभी में, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, के ऑलरेडी बाहर है, we are left with y square. चलिए आगे देखते हैं। Four two ज़ार eight, k is already out, only y. Four five ज़ार ट्वेंटी, के पहले ही बाहर आ चुका है यहाँ से, तो ये बन गया। अब देखिए अंदर मिडिल टर्म स्प्लिट हो सकती है। अंदर मिडिल टर्म स्प्लिट कैसे होगी? मेथड आपको आता है, मल्टीप्लाई करके आना चाहिए माइनस फिफ्टीन, ऐड करके आना चाहिए टू, यानी कि यहाँ पर five y minus three y किया जा सकता है। और आगे देखते हैं, इन दोनों में से y common, we get three y plus five, minus one common, three y plus five, और फाइनली हमारे पास क्या बनता है फोर के, और एक बनेगा y माइनस वन और एक bracket three y plus five. तो यहाँ पर डायमेंशंस के लिए थ्री पॉसिबल एक्सप्रेशंस कौन कौन सी हैं, एक फोर के, दूसरी y माइनस वन, तीसरी थ्री वाई प्लस फाइव। इनमें से एक लेंथ, एक ब्रेड्थ और एक हाइट हो सकती है, राइट। तो आज हमने फिफ्टींथ और सिक्सटींथ दो क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं। इसके साथ ही हमारी ये वाली एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो गई है और हमारा पूरा चैप्टर भी कंप्लीट हो गया है। कल हम आगे नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Thank you.